महादेव का सबसे प्रिय सावन का महीना शुरू होने वाला है कहते हैं कि हमारे भोले नाद बहुत ही भोले हैं सावन के महीने में इनकी पूजा अर्चिना की जाए तो मन चाहा वर्दान मिलता है अगर आप भी भोले नाद के भक्त हैं और सचे मन से सावन में बाबा की पूजा करना चाहते हैं तो हम आपको ऐसे 11 मंत्रों के बारे में बताएंगे जिनके जाब से आप पर महादेव की कृपा बनी रहेगी ये खास जानकारी हमें देवघर के पागल बाबा आश्रम के जोतिशाचारे पंडित नंद किशोर मुदगल ने दी है लोकल इटीन से बात करते हुए जोतिशाचारे ने बताया कि 22 जुलाई से सावन महीने की शुरुवात होने वाली है इस महीने अगर आप भगवान शिफ को प्रसन्न करना चाहते हैं तो सबसे पहले एक आसान उपाए करें जो है महादेव के 11 नामों का जाप जोतिशाचारे बताते हैं कि सावन के महीने में एकादश रूद्र नाम का एक जाप करने से सकरात्मक यानी पॉजिटिव एनरजी मिलती है इनसे सभी तरह के रोग, दोश, कश्ट, नकरात्मक उर्जा खत्म हो जाती है आपको इन 11 मंत्रों का जाप जरूर करना जाहिए नाम जब बेहद शक्ति शाली होते हैं, इनके जाप से किसी भी तरह के पाप से मुक्ती मिल सकती है आइए जानते हैं भूले बाबा के 11 मंत्रों के बारे में सावन में भूले बाबा के इन 11 मंत्रों का जाप जरूर करें इससे जीवन में सुख सम्रिधी और खुशियों का आगमन होगा लोकलिटीन के लिए देवघर से परमजीत की रिपोर्ट